दोस्तों, क्या आपकी इंस्टाग्राम की आईडी इंस्टाग्राम यूज़र्स हो गई है? जैसे ही आप अपने इंस्टाग्राम को अब लॉगिन कर रहे हो तो आपके सामने वहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा है, जिसमें यहाँ पर ना आपके फॉलोवर्स शो हो रहे हैं, ना फॉलोइंग, ना पोस्ट, और आपके सामने यहाँ पर इंस्टाग्राम यूज़र्स लिखा हुआ आ रहा है। ये प्रॉब्लम आपके साथ में क्यों आई है, आपकी आईडी इंस्टाग्राम यूज़र्स क्यों हुई है, इसका मतलब क्या होता है और इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व कर सकते हो, वापस से अपनी आईडी को कैसे रिकवर कर सकते हो, इस video के अंदर आप यही जानेंगे। ये प्रॉब्लम क्यों आई है, क्या आपसे मिस्टेक हुई है, आपने क्या गलतियां की है, आगे से आपको क्या-क्या गलती नहीं करनी है, सारी चीज़ें सब कुछ इस video से आपको पता लगने वाला है। और आईडी रिकवर कैसे होगी वो भी आप इसी video में जानेंगे। तो video को इसको बिना स्किप किए एंड तक देखें। video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं Shahid SS YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इंस्टाग्राम यूज़र्स जो आपकी आईडी हो गई है, ऐसा इंटरफेस अगर आपके सामने आता है लॉगिन करते टाइम, तो अब यहाँ से आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, आपकी आईडी नहीं चल पा रही है। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आपको समझना है कि इंस्टाग्राम यूज़र्स आपकी आईडी क्यों हुई है, आपने यहाँ पर क्या मिस्टेक की है, क्या गलती की है, क्या क्या गलती हमें यहाँ पर नहीं करनी चाहिए, पहले आपको उसको समझना होगा। उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा कि आपकी जो ये आईडी है, जो इंस्टाग्राम यूज़र्स हुई है, उसको सही कैसे करना है। तो पहले समझ लीजिए कि ये इंस्टाग्राम यूज़र्स आया क्यों है। दोस्तों, होता क्या है कि हम इंस्टाग्राम को जब यूज़ करते हैं तो हमें इंस्टाग्राम की जो कम्युनिटी गाइडलाइन है उनका पता नहीं होता है, किस चीज़ को इंस्टाग्राम मना करता है, किस चीज़ को ये कहता है कि आपको इस चीज़ को नहीं करना है, ये चीज़ यूज़ नहीं करनी है। कभी-कभी हम यहाँ पर क्या करते हैं, फॉलोवर्स बढ़ाने के लिए कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं, या फिर अपनी फॉलोइंग को कम करने के लिए किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं, या फिर स्टोरी को डाउनलोड करने के लिए कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं, जैसे कि इंस्टा स्टोरी सेवर वगैरह का यूज़ करते हैं, उसके अंदर अपनी आईडी को यहाँ पर लॉगिन करते हैं। तो ऐसा करने से हमारा जो अकाउंट होता है, हमारी जो आईडी होती है वो सस्पेंड हो जाती है। और जब हमारा अकाउंट सस्पेंड हो जाता है तो वहाँ पर जब हम अकाउंट को लॉगिन करते हैं तो इंस्टाग्राम यूज़र्स बताता है। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि इंस्टाग्राम की तरफ से आपकी आईडी को सस्पेंड कर दिया गया है। ये आपने ही कोई ना कोई मिस्टेक यहाँ पर की है, कोई ना कोई गलती की है, जिस वजह से आपका अकाउंट इंस्टाग्राम यूज़र्स बता रहा है और आपकी आईडी को सस्पेंड किया गया है इंस्टाग्राम की तरफ से। तो इंस्टाग्राम सस्पेंड कर देता है, उसके बाद में ऐसा नहीं है कि वो आईडी वापस नहीं आती है या वो रिकवर नहीं होती है, बिल्कुल होती है। लेकिन यहाँ पर इंस्टाग्राम हमसे कहता है कि आपको अब कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होगा। जैसे कि इंस्टाग्राम आपसे ये भी बोल सकता है कि आपके नंबर पर ओटीपी जाएगा, उसके बाद में वो ओटीपी एंटर कर दीजिएगा, सबमिट कीजिएगा, आपकी आईडी चालू हो जाएगी। या फिर ईमेल पर जाएगा ओटीपी, ईमेल का ओटीपी डालना है, सबमिट करना है, आईडी सही हो जाएगी। या फिर इंस्टाग्राम यहाँ पर यह भी कह सकता है कि आपको अपना फ़ोटो वेरिफिकेशन करना होगा, एक फ़ोटो सेंड करनी होती है, उसके बाद में वो सबमिट जब हम कर देते हैं तो उसको रिव्यू करता है इंस्टाग्राम, चेक करता है, उसके बाद में हमारी आईडी को रिकवर करता है। तो ऐसी कोई भी चीज़ इंस्टाग्राम हमसे यहाँ पर करने को बोल सकता है। अब वो चीज़ कुछ लोगों को तो पता होती है, कुछ लोगों को नहीं पता होती है। अब जिन लोगों को नहीं पता है उन लोगों के लिए ही ये video है और इस video में जो तरीके बताए जाएंगे, जो बताया जाएगा वो आपको फॉलो करना होगा और उसके बाद में आईडी रिकवर आपकी हो जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं कि आपकी जो आईडी है वो इंस्टाग्राम यूज़र्स हो गई है, अब उसको रिकवर कैसे करना है। रिकवर करने का सिंपल तरीका है, अगर आपको नहीं आ रहा है, आपकी आईडी आपसे रिकवर नहीं हो रही है, तो आपको कुछ नहीं करना है, अकाउंट में कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है, आपको सीधा डायरेक्ट मुझे मैसेज करना है। आप मुझे कैसे मैसेज करेंगे, ये जो आप मेरी video देख रहे हो इसी के डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ पर से आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि भाई हमारी तो आईडी ही बंद हो गई है इंस्टाग्राम की, तो हम किस तरह से मैसेज करें, किस आईडी से कांटेक्ट करें, किस तरह से करें। तो मैं आपको बता दूं, आपका कोई फ्रेंड होगा या फिर फैमिली मेम्बर का होगा, उसके अकाउंट से, उसकी आईडी से इंस्टाग्राम की मुझे डीएम्स करें और अपनी प्रॉब्लम्स वहां पर मुझे बताएं और जो आपकी प्रॉब्लम्स है उसका स्क्रीनशॉट भी सेंड करें और मैं वहां पर सबसे बात करता हूं ये जो आपकी प्रॉब्लम्स है इसको किस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। तो मैं आपको जो है इंस्टाग्राम पर ही बता दूंगा, क्योंकि इसमें यह होता है कि ये जो इंस्टाग्राम हमारा instagram यूज़र्स बताता है, आईडी जब सस्पेंड होती है तो ये इसमें एक ही चीज़ नहीं करनी होती है, कभी कुछ आ जाता है, कभी कुछ करने के लिए बोलता है इंस्टाग्राम, कभी कुछ करने के लिए बोलता है, एक ही चीज़ नहीं बोलता है। अब जो भी कंडीशन होगी, जैसी भी होगी, आपके अकाउंट को देखने के बाद में मुझे पता चलेगी, पता चलने के बाद में मैं आपको वही तरीके बताऊंगा और आप जब उनको फॉलो करोगे, उन स्टेप को फॉलो करोगे तो आपकी आईडी सौ परसेंट रिकवर यहाँ पर हो जाएगी। I hope कि आपको ये video अच्छी लगी होगी, आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।